हेलो फ्रेंड्स एंड वेल्कम बेक टू चिकीज बाइलोजी अनदर वीडियो टूटोरियल इन इस वीडियो टूटोरियल आई एम गोइंग टो डिसकस एबाउट नरेंदर देवा उनिवस्टी ऑफ एगरी कल्चर एंड टेकनोलोजी कुमार गंज आयोध्या यूपी वह सा सबी स्टूडेंट्स की प्रोब्लम को देखते हुए आप लोगों के साथ मैं आज इस यूणिवस्टी के बारे में डिसकस करने जा रहा हूं और फ्रेंड्स आने वाली जो हमारी वीडियो होंगी चिकीज बाइलोजी चैनल पर जो हमारी आने वाली वीडियो हैं वो सभी इंडिया के जो रेपूटेटिड उनिवस्टी हैं एग्रिकल्टर से रिलेटिड उनखी रैपूटेटिड उनिवस्टीड के बारे में ही होंगी और उन सबी उनिवस्टी sono वे पता नहीं होता बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो हैं इस से अवैर नहीं होते की आफ्टर क students को ये सबी जो वीडियोज होंगी वो बहुत ही help करेंगी I hope so और उन सबी students को एक right path जो है ये सबी वीडियोज जो है या एक right जो guidance है ये सबी वीडियोज उन सबी students को provide कराएंगी तो friends कि आज हम लोग जो हमारी नरेंदर देवा यूनिवस्टी आप agriculture and technology है जो हमारी कुमार गंज आयोध्या यूपी में है इसके बारे में discuss करेंगे और friends आप लोग यहां से अपना bachelor course अपना master course और अपना PhD course कर सकते हैं तो friends आप लोग यहां से कैसे अपने ये सभी courses कर सकते हैं और क्या eligibility है यह भी हम लोग बात करेंगे तो अगर आप लोगों ने अपना 12th class आप लोगों ने अगर physics chemistry biology से किया है या physics chemistry math से किया है तो आप लोग यहां से कोई भी bachelor course कर सकते हैं लाइक जैसे की btech course या bsc course और कौन-कौन सी stream यहां पर available है इन course के लिए वह भी मैं आप लोगों के साथ में discuss करूंगा और कौन-कौन सी branches जो है यह university आप लोगों को provide कराती है bachelor level पे master level पे या PhD level पे वह मैं आप लोगों के साथ में discuss करूंगा या कौन-कौन से topic में आप लोग फर्दर यहां अपना master course अपना PhD course कर सकते हैं तो यह आज हम अपनी इस वीडियो में discuss करेंगे तो first of all हम लोग बात कर लेते हैं entrance exam की कौन-कौन से entrance exam के थूरू आप लोग इस एक particular university में admission ले सकते हैं किसी भी course में तो friends अगर आप लोगों ने ICAR का exam क्वालिफाइब किया है तो भी आप लोग यहां पर हैं different courses के लिए और अगर आप लोगों ने यह university UP में है तो अगर आप लोगों ने UP combined agriculture and technology entrance test आप लोगों ने दिया है तो भी आप लोग यहां पर eligible हैं अगर आप लोगों ने इन दो exams को qualify किया है इन टू entrance exam को आप लोगों ने qualify किया है तो आप लोग इस university से कोई भी bachelor level का course कोई भी master level का course या PhD course आप लोग फर्दर proceed कर सकते हैं तो अगर आप लोगों को अपना bachelor course करना है तो इसके लिए आप लोगों का 12th class science system से complete होना चाहिए अगर आप लोगों को master course करना है तो आप लोगों का bachelor course complete होना चाहिए और आप लोगों का entrance exam वहाँ पे qualify होना चाहिए अगर आप लोगों को PhD course करना है तो आप लोगों का कोई भी four year का course complete होना ज़रूरी है या आप लोगों का BSC plus MSC course complete होना ज़रूरी है और इन सबी courses के complete होने के साथ साथ आप लोगों का कोई भी एक entrance exam जो मैंने आप लोगों के साथ में भी discuss किया उन दोनों entrance exam में से आप लोगों का कोई भी entrance exam qualify होना first essential है वो यहाँ पर ज़रूरी है तो friends अब हम हम लोग बात करते हैं इस university के बारे में कि यह university आप लोगों को कौन कौन से courses master level पर और bachelor level पर प्रोवाइड कराती है या आप लोग कौन कौन से courses में यहाँ पर फर्दर admission ले सकते हैं तो हम लोग start करते हैं तो friends first of all मैं आप लोगों के साथ में बात करता हूं bachelor level के जो हमारे courses है उनकी तो bachelor level में आप लोग यहाँ पर बीसी होन्स आप लोग agriculture बीसी होन्स आप लोग साइन्स कोर्स कर सकते हैं आप लोग यहाँ से Bachelor in veterinary science कोرस आप लोग यहां से Cam that's animal hybrid कोर्स कर सकते हैं bachelor level यहां से master course की मा आप लोगों के साथ में बात कर रहा हूं आप लोग यहां से MSc agriculture को कर सकते हैं आप लोग यहां से master of veterinary science course कर सकते हैं आप लोग यहां से PhD in agriculture और एंड इन veterinary science course आप लोग कर सकते हैं तो यह सभी जो courses हैं यह सबी courses आप लोग इस university के main campus में कर सकते हैं यानि main campus में यह सभी courses जो हैं इस university के main campus में available हैं आप लोगों को बिल्खुल भी यहां पर confused नहीं होना है आप लोगों के साथ में जो मैं information share कर रहा हूं उस information को आप लोगों को अच्छे से understand यहां पर first of all करना है और अगर किसी भी points से related या किसी भी कोई भी आप लोगों की query है इस वीडियो से related तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे comment box में type करें अपनी problem को अपनी query को मैं आप लोगों को वहां पर भी उस query का solution provide कराऊंगा तो friends यह बात हो गई main campus में जो आप लोग courses यहां पर कर सकते हैं अब इस university से जो affiliated हैं बहुत सारे जो institution हैं उनके बारे में बात करेंगे बट उन सब institutions के बारे में बात करने से पहले मैं आप लोगों के साथ में एक और यहां पर important point किलियर कर देना चाहता हूं कि जो बीटेक agriculture course है वो भी आप लोगों को यह university provide कराती है बीटेक agriculture engineering course आप लोगों को यह university provide कराती है बट यह course जो है इस university के में campus में नहीं यह चलता course और वहां पर यह course operate नहीं होता इस university के जो एक तरह से जैसे मैं आप लोगों के साथ मैं अभी discuss करूंगा the university has following कॉनसी 20 colleges and institutes ठीक है तो जो मैंने आप लोगों को भी बताया बीटेक इन जो हमारा agriculture engineering course था वह course जो है आप लोगों को यह university जो इसका एक कॉनसी ट्यूंट जो college है वह हमारा महामाया college of agriculture engineering and technology अकबरपूर अंबेडकर नगर में यह हमारा है यहां से आप लोग वह course कर सकते हैं बट वह इस university के में campus में वह course operate नहीं होता वह course में वहाँ पर नहीं चलता तो उस course को अगर आप लोगों को करना है तो आप लोगों को माम आया college of agriculture engineering and technology अकबरपूर अंबेडकर नगर में आप लोगों को admission लेना पड़ेगा और यह college भी इसी यूनिवस्टी का एक कॉनसी ट्यूंट college है ठीक है तो फ्रेंट से जो इसी यूनिवस्टी के दा यूनिवस्टी हैस फॉलोविंग constituent colleges and institutes उनके बारे में भी discuss कर लेते हैं तो फर्स्ट जो यहां पर कॉनसी कॉनस्ट जो यहां पर कॉनस्ट्वेंट कॉलीज है वो है हमारा college of agriculture कुमार गंज आयोध्या ठीक है नेक्स्ट जो है college of agriculture आजमगर्ण next college of home science कुमार गंज आयोध्या next college of veterinary science and animal husbandry कुमार गंज आयोध्या next मामाया college of agriculture engineering and technology अकबरपूर अमबेढकर नगर next college of holiday culture and forestry कुमार गंज आयोध्या और next college of fisheries कुमार गंज आयोध्या next doctor रामनोर लोईया इंसिट्यूट अप्लांट बायो डाइवर्सिटी एंड पायो टेक्नोलोजी कुमार गंज आयोध्या तो यह सबी जो है इस university के एक तरह से constituent colleges है और इस university के पार्ट है आप लोग इनको पार्ट भी मान सकते हैं तो यह सबी एक तरह से एक तरह से बहुत ही जो इस university की जो एक तरह से important information है या इस university से लिए जो एक तरह से important जो points है वो मैंने आप लोगों के साथ में discuss किये और I hope friends ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी इस वीडियो से related अगर आप लोगों का कोई question आप लोगों की कोई query है तो आप लोग उसको video के नीचे comment box में type कर सकते हैं और आप लोग मेरे साथ में connect हो सकते हैं चिकीज biology के फेस्बूक पेज के साथ चिकीज biology के Instagram account के साथ और हम अपनी नेक्ट्ट वीडियो में किसी और agriculture University के साथ में आप लोगों के साथ में मैं discuss करूँगा और नेक्ट्ट्ट वीडियो में हम अपनी किसी और इंडिया की एक reputed university के बारे में discuss करेंगे और आप लोग मेरे साथ में जैसे मैंने बताया कि चिकीज बाइलोग के facebook page के साथ जुड़ सकते हैं चिकीज बाइलोग के instagram account के साथ जुड़ सकते हैं जिसकी link में आप लोगों को हमेशा ही अपने वीडियो के description box में provide कराता हूँ और आप लोग वहां फे अपनी queries अपने questions अपने जआप लोगों के thoughts यह मेरे साथ share कर सकते हैं और वीडियो के नीचे comment box में टॉप्समें आप लोग अपने आप लोगों के content box में चैनलώρα को subscribe जरूर करने चूकि कि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को तभी आएगा अगर आप लोगों ने चैनल को वहाँ पर सब्सक्राइब कर लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बैल आइकन के बटन को प्रेस करना नहीं भूलें सो थांक यू फैन्क यू वर वाचिं